स्वागत है आपका महाराष्ट्र बंधु में। मैं samyak tambe और आज हमें nariman point पे और आज हम एक ऐसे शख्स से मिलने वाले हैं जो फिटनेस के फील्ड में बहुत पुराने हैं और वो taekwondo के प्लेयर है और कोच भी है। तो स्वागत है आपका समीर सर महाराष्ट्र बंधु में।
Thank you thank you very much जो आपने इस काबिल समझा।
अ, सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे और हम हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे कि आपके बारे में आप थोड़ा इन्फॉर्मेशन दीजिए।
जी, मैं समीर हूँ, मैं colaba में रहता हूँ और I am five dan black belt in India और सेवनटीन टाइम नेशनल खेला हूँ। I am seven time international player.
तो सबसे पहले तो एक बात ये पूछना चाहूँगा कि आपका जो ये taekwondo का सफ़र है ये कब स्टार्ट हुआ, कैसे स्टार्ट हुआ और आ, क्या रीज़न था कि आप taekwondo में आए और यहाँ तक कैसे पहुँचे आप?
1995 में मैंने मार्शल आर्ट ज्वाइन किया था तो और मैं 2002 में चैम्पियन बन गया महाराष्ट्र और टू थाउजेंड फाइव में मैंने इंडिया खेल लिया उस टाइम पे। तो एक छोटा सा प्यारा सा सफ़र था कि थोड़ी दिक्कतें होती थी, फाइनेंशियली प्रॉब्लम होते थे, काम धंधे नहीं होते थे उस टाइम पे और ऑब्वियसली किड्स किड्स लोग के पास काम धंधे वैसे भी नहीं होते हैं। तो यही बीच में पिताजी एक्सपायर हो गए और थोड़ी सी दिक्कतें थी, लेकिन बोलते ना कि मंजिल को देखो रास्ते आसान हो जाएंगे, बस कोशिश करते गए और मंजिल मिलती गई, कारवां बनता गया।
अभी जिस तरीके से आपने गोल्ड Medal जीते हैं, सिल्वर Medal जीते हैं, लाइक आपके स्टूडेंट्स ने अभी जो देहरादून में मैच खेला है नेशनल लेवल, आपने महाराष्ट्र को रिप्रेजेंट किया है, तो ये जर्नी आपका कैसा था जो अभी का, क्योंकि because अब लॉकडाउन था इससे पहले आ, और लॉकडाउन में मोस्ट ऑफ आपके प्लेयर्स तो घर पे बैठे रहेंगे, तो क्या क्या डिफिकल्टी आई आपको ये सारा अचीवमेंट करने में?
दो साल से कोई एक्टिविटीज़ तो थी नहीं, पूरा लॉकडाउन की वजह से सब बंद था और ऑब्वियसली बंद तो रखना ही पड़ेगा क्योंकि इतनी बड़ी महामारी में कौन कर सकता है। बट उसके बावजूद ये जब सिलेक्शन चालू हुआ नेशनल का तो मुझे बहुत दुख था कि शायद हम लोग पहले की तरह परफॉर्मेंस ना दे पाएँ क्योंकि हालात मंज़र बहुत बुरे थे। लेकिन हमने कोशिश किया, हमारे टीम से बात की हमने और उसके बाद एक छोटा सा पॉजिटिव थिंग मिला कि सर एटलीस्ट कोशिश तो करते हैं, एटलीस्ट कोशिश करते में आज नौ Medal आ गए महाराष्ट्र को, उसमें एक गोल्ड, छः सिल्वर, दो ब्राउन्स।
और लाइक आपने जितने भी प्लेयर उतारे थे उनके तरफ से आपको कोविड में मतलब कैसे सपोर्ट मिला अगर taekwondo को आगे लेके जाना?
सही बात क्या था कि असली बात बताऊँ ना कि बच्चों को देख के एक एनर्जी तो आती थी, लेकिन जो हालात थे ना उस टाइम पे कि कैसे करें, अब बच्चे तो आना चाहते हैं, पेरेंट्स नहीं भेजेंगे, ऑब्वियसली नहीं भेजेंगे कोई भी। मैं भी मेरे भी बच्चे को कैसे भेजूँ यार, इतना बड़ा रिस्क नहीं ले सकता हूँ। बट थोड़ा से बीच में मुंबई में हालात थोड़े सही हुए, कंट्रोल हुए, उसके बाद हम सबने मिल के कोशिश किया और आज रिजल्ट ऐसा है कि महाराष्ट्र का बहुत अच्छे लेवल पे नाम आया। देहरादून जैसे शहर में हम लोगों ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया और सिर्फ colaba, सिर्फ मुंबई नहीं, पूरे महाराष्ट्र को रिप्रेजेंट किया और अच्छा जीत कर आए वहाँ से।
हम Taekwondo की बात करें तो हम ये भी इंफॉर्मेशन हमें मिली है कि आप वुमेन सेफ्टी को लेके भी बहुत प्रचार करते हो, बहुत ध्यान देते हो, तो ये कितना सच है और आप क्या करते हो उस चीज़ के लिए?
एक मेरा कॉन्सेप्ट है, एक कदम सुरक्षा की ओर, जागो इंडिया जागो वीमेन सेल्फ डिफेंस। ये मैंने 15 या 16 साल पहले स्टार्ट किया था, इसे रजिस्ट्रेशन करवाया था और इसे स्टार्ट किया था मैंने। तो मुझे क्या लगता था कि जब तक हम भगवान ने, परमेश्वर ने, खुदा ने हमें कुछ ना तो कुछ धरती पे करने के लिए भेजा है, तो मुझे लगता था कि ये एक मार्शल आर्ट्स के माध्यम से मैं लोगों को, स्पेशली गर्ल्स को, हमें उनका सेल्फ डिफेंस बता सकते हैं कि आपको अपने आप को कैसे सेफ रखना है। हर एक जगह सलमान खान नहीं हो सकता ना कि बॉडीगार्ड बन के आपके पीछे घूमे, तो आप अपने आप को आपको ऐसा तैयार करना है कि आप खुद को डिफेंस कर सको और सेल्फ डिफेंस कर सको खुद के लिए एटलीस्ट। तो मैंने ये कॉन्सेप्ट बनाया, एक कदम सुरक्षा की ओर, जागो इंडिया जागो, और जो कि colaba में, मुंबई, साउथ मुंबई में बहुत फेमस है इस वक्त। और मेरे पास उस वो एक गर्ल्स है उसकी, आ, मिस पूजा पटेल, उसने उसके अंदर बहुत काम किया और लोगों को उत्साहित किया, स्लम में जाके उसने गरीब बच्चों को सिखाया फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी चार्जेस नहीं था इसके अंदर। और thank God इसके अंदर बहुत तरक्की मिली, लोग बहुत जुड़ते गए और आज इतना बड़ा आपके सामने सेटअप दिख ही रहा है।
और जैसे कि मैं मैं भी जानता हूँ कि लाइक आप सेलिब्रिटी ट्रेनर भी हो, तो स्लम से सेलिब्रिटी ट्रेनर का सफ़र कैसा था और आप कैसे वहाँ तक पहुँचे?
<laughs> बहुत टफ है ये कि मतलब एक स्लम में मैं मतलब पला बड़ा हुआ हूँ और वहाँ से इतना ऊपर आने में बड़ी दिक्कत थी। पहले ही पहले ही एजुकेशन का प्रॉब्लम, पहले ही मतलब ड्रेसअप का प्रॉब्लम था, डाइट का प्रॉब्लम था। उसके बावजूद हम लोग सेलिब्रिटी मिस्टर टाइगर श्रॉफ के साथ मैंने बहुत टाइम निकाला। हाँ, तो एक छोटे छोटे लिंक्स मिलते गए, मिलते गए, कुछ सर जो, जो मुझे रिप्रेजेंट किया अमेरिकन स्कूल में, उसके बाद मिस्टर टाइगर श्रॉफ मिले, फिर वरुण धवन मिले वहाँ से। अब प्रेजेंट टाइम में मिस्टर आहान शेट्टी, जो कि शायद आपने तड़प मूवी में देखा होगा, तो काफ़ी अच्छा उन्होंने भी काम किया है। बट स्लम से निकला, आज सेलिब्रिटी ट्रेनर बन गया। ये बस मेरे बच्चों की दुआओं का नतीजा है।
Taekwondo गेम जो है या फिटनेस का कोई भी गेम बहुत एक्सपेंसिव होता है, तो आ, मैंने देखा है मोस्ट ऑफ जो आपके स्टूडेंट्स हैं स्लम्स के होते हैं, हाई हाई सोसाइटी के बहुत बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं आपके पास, बट पर्टिकुलर अगर स्लम स्टूडेंट्स की बात की जाए तो उनसे आप कैसे चार्जेस लेते हो या फिर वो स्टूडेंट्स से आप कैसे डील करते
सही बात है ना। देखो पर्टिकुलर जो हाई प्रोफाइल जो स्टूडेंट होते हैं ना, उनसे तो ऑब्वियसली लेना ही पड़ता है कि उनसे पैसे लेंगे तभी मैं स्लम में बैलेंस कर पाऊंगा, क्योंकि स्लम के किसी भी बच्चे से कोई चार्जेस नहीं है हमारे हमारे पास यहाँ पर। सीरियस कोई भी चार्जेस नहीं करते हैं। आप किसी भी बच्चे से इंटरव्यू ले सकते हैं इसके बारे में कि मुझे लगता है कि मैं भी स्लम से आया हूँ और उस टाइम में पचास रुपये फीस होती थी मंथली और मैं नहीं दे पाता था सर को, जो कि मुझे पता है। तो मैंने उसके माध्यम से ही किया हूँ कि बच्चों को एटलीस्ट जो स्लम के बच्चे उनको कोई भी चार्जेस ना हो। ड्रेस ड्रेस भी मैं ही प्रोवाइड करता हूँ, डाइट भी मैं ही प्रोवाइड करता हूँ और ट्रेनिंग फीस वो भी मैं ही प्रोवाइड करता हूँ। मतलब मेरा पूरा टीम मिल के प्रोवाइड करता है।
अभी के ज़माने में जो यंगस्टर्स है, जैसे कि जो न्यूज़ मिल रही है कि यंगस्टर्स एक सही राह पे नहीं है, तो आप Taekwondo के माध्यम से आप यंगस्टर्स को या फिर ईच एंड एवरी पर्सन को एक क्या लाइक मैसेज देना चाहोगे आपके थ्रू?
मैं पूरे सही बात ना मुंबई ना महाराष्ट्र, मैं पूरे देश को कहना चाहूँगा कि आप अपने बच्चे को कोई एक स्पोर्ट्स में बिजी कर दीजिए और उसका गोल बड़ा कर दीजिए। लुक लाइक ओलंपिक। जब वो बड़ा और ओलंपिक के बारे में सोचेगा ना तो अपने आप सारे बुरे आदतों से दूर हो जाएगा। ना वो सिगरेट पिएगा, ना ना दारू पिएगा, ना कोई भी चीज़ से, क्योंकि उसे पता चलेगा जब उसका कोच बोलेगा ना, बेटा आपका परफॉर्मेंस अच्छा होना चाहिए, बेटा आपको कुछ बड़ा करना है, तो उसका गोल जब बड़ा होगा ना तो छोटे मोटे चीज़ में वो फंसेगा नहीं। जब उसका बच्चे का गोल छोटा होगा ना तो फंस जाएगा। तो प्लीज़ सब पेरेंट्स को मैं दिल से कहना चाहता हूँ कि अपने बच्चों को कोई ना तो कोई एक अच्छे स्पोर्ट्स में डालिए। मैं ये नहीं कहता किसी मार्शल आर्ट में डालना, ऐसी कोई ज़रूरी नहीं है। आपको जो बच्चे को पसंद है उस स्पोर्ट्स में डालिए। देखिए बच्चे में क्या रंग आएगा और बच्चा कितना कामयाब होगा और आपके साथ साथ आपके पूरे देश का नाम रोशन करेगा।
सर एक रिक्वेस्ट है, मैंने सुना है आप हाथ पे चलते हो, तो हम चाहते हैं कि हम आप हमारे दर्शकों को एक बार करके बताइए please sir.
ज़रूर, of course I am always ready. Ready?
Sir और आप कुछ मैसेज देना चाहोगे ऐसे ही?
<laughs> सही बात, उल्टे उल्टे खड़े रहने में ना दुनिया ही अलग होती है। <laughs> आपको फिट रहना है हमेशा तो उल्टे खड़े रहना बहुत ज़रूरी है जीवन में।
अभी सर आपके पास इतने सारे बच्चे हैं, तो आने वाले समय में एकेडमी को लेके क्या प्लान्स है आपके और कहाँ तक पहुँचेगी ये एकेडमी?
अभी तो आने आने वाले समय के लिए है ना, सब इन, इन्हीं में से सब सारे बच्चे एक्टिविटीज़ करेंगे। ये कल को आज बच्चे ही बड़े होते हैं, बच्चे ही टीचर बनते हैं, टीचर बच्चा नहीं बन सकता। हम्म? इंडियन आर्मी स्टूडेंट नहीं बन सकता, लेकिन स्टूडेंट आर्मी बन सकता है। तो इन्हीं में से ही है ना कोई बच्चा, मतलब जैसे कि हज़ारों बच्चे ब्लैक बेल्ट बने हैं मेरे हाथों से, तो इन्हीं बच्चों में से कोई ना तो कोई स्टेडियम चलाएगा, कोई ना तो कोई क्लब चलाएगा, कोई ना तो कोई kickboxing की प्रेरणा देगा लोगों को। कोई लड़की इन्हीं में से निकल कर वीमेन सेल्फ डिफेंस एक कदम सुरक्षा की ओर जागो इंडिया जागो कल को करेगी। मैं इसकी बहुत उम्मीद करता हूँ, मेरे बच्चों से भी उम्मीद करता हूँ और मुझे डेफिनेटली मुझे बहुत यकीन है कि इनमें से ही निकलेंगे आगे।
आप अभी नेशनल लेवल पे आप Medal जीत के आओ, तो कैसा एक्सपीरियंस है आप लोगों
बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है।
का? क्या कैसे फील हो रहा है आपको Medal जीत के?
बहुत अच्छा फील हो रहा है।
आपका एज क्या है और कौन सा Medal जीते हो आप?
बारह साल। सिल्वर सिल्वर।
आ, दो साल से कोविड था, तो कैसे आपने ये चीज़ अचीव की?
ये घर में भी प्रैक्टिस करना पड़ता है, फिर बाहर भी फाइट पता चला उसके बाद शाम को भी प्रैक्टिस करना पड़ता है। तो सर ने हम लोग को बताया, प्रैक्टिस किया, बत, दिया हम लोगों को।
आपको क्या क्या difficulty I because of Covid fitness सब बंद था तो आपको क्या क्या डिफ़िकल्टी आई ये आ, पूरा मैच मतलब परफॉर्म करने में?
सर डिफ़िकल्टी तो बहुत आई हम लोगों को। अभी जैसे कि दो साल से बंद था तो हम लोग सब प्रैक्टिस ऑफ थे हम लोग। सब बोलने गए तो हम लोग सब ऑफ थे। बट हम लोग को दो तीन फाइट के दो तीन महीने पहले पता चला करके हम लोग की फ़ाइट है। तो सर ने हम लोग को शेड्यूल दिया, अभी सर भी बिज़ी रहते थे। बट इतना बिज़ी रहने के बाद भी सर हम लोग को टाइम देते थे। तो सर ने सब शेड्यूल दिया था करके ये टाइम पे तुम लोग को प्रैक्टिस करना है, ये टाइम पे शाम को सर मिलते थे, हमको मोटिवेट करते थे। तो जो भी है अभी सर के वजह से हम लोग, सर ने मोटिवेट किया तो हो गए थे।
आपकी एज के बच्चों को क्या मैसेज देना चाहोगे?
बस जो भी कर रहे हो दिल से करो, जो भी चीज़ कर रहे हो उसके लिए पागलपन रखो, ऐसा नहीं कि बस कर रहे हो इसके लिए कर रहे हो। मतलब जो भी स्पोर्ट्स कर रहे हो, ऐसा नहीं कि सिर्फ taekwondo, kickboxing, जो भी कर रहे हो मन से करो, दिल लगा के करो, तो करने में मज़ा आएगा वो।
तो दिल से ये आखिरी आखिरी जंग, जय हिंद, जय।
तो जैसे कि आपने देखा आ, समीर सर का क्या जर्नी था taekwondo को लेके और उनके स्टूडेंट्स की क्या जर्नी थी taekwondo को लेके। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिए, comment करके बताइए कि वीडियो कैसा था और वीडियो का कौन सा पार्ट आपको अच्छा लगा है। और अगर आपने अभी तक महाराष्ट्र बंधु को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही बने रहिए। मैं मिलूंगा आपको एक नए वीडियो के साथ।